और चले रुकरते अगले खबर की और बारीन के एक आतंकी वादी संगठन ने भी इसराइल पर हमला बोल दिया है इसराइल के खिलाफ खाड़ी के अंदर अब चटा मोचा भी खुल गया है और इस मोची का जवाब देने के लिए इसराइल ने भारी तयारी शुरू कर दी है देखें इसराइल में पहली बार वो हुआ जिसकी उम्मीद दुनिया में किसी को नहीं थी अब इसराइल युद के छट में मोर्चे का शिकार हो रहा है इसराइल की राडार उस वक्त भ्रमित हो गए जब अचानक बहरीन के इलाखे से कई ड्रोन हमले एक के बाद देख हो इसराइल की धर्की पर ऐसा हमला पहली बार हुआ इरान ने 7 अक्टूबर को शुरू हुए युद के 211 दिनों के बाद इसराइल के खिलाब चक्रव्यू का निर्मान किया है इस नक्षे को देखें तो साफ होता है कि इरान खुद इसराइल पर हमला करने की क्षमता रखता है और उसने ये साबित भी करके दिखाया है इरान के बाद इराग की जमीन से भी इसराइल हमला कर चुका है इराग के बाग सीरिया की जमीन से भी इस्रेल पर हमला हुआ है सीरिया से सटे हुए लेबनान से भी इस्रेल पर लगातार हमले जारी है लेबनान से हजारों किलोमेटर दूर यमन की धर्थी से भी उथी ने इस्रेल पर ड्रून हमले किये है और अब बहरीन की जमीन का बेस्तिमाल इसरेल के खिलाफ शुरू हो चुका है यानि ये पूरा चक्र व्यू है जो इसरेल के खिलाफ तैयार हो चुका है आखिर बहरीन के एक चरमपंथी संगठन ने कैसे इसरेल को बेचैन कर दिया है हम आपको आगे बताने वाले हैं इस हमले की पूरी कहानी विस्तार से समझाने वाले हैं लेकिन इसरेल के खिलाफ कयार हुए इस चक्र वियो के पीछे मौजूद शक्सियत को समझना भी जरूरी है इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन इसरेल के सबसे महतुपूर्ण शहर जेरूसलम से 1856 किलो मीटर दूर इरान की राजधानी तहरान में मौजूद है इनका नाम है आयतुलाख खामेनई जिन्होंने इसरेल पर 6 दिशाओं से हमला करने की दाकत दुनिया को दिखा दिये इरान के सर्वोचिनेता आयतुलाख खामेनई से प्रभावे बहरीन के जरमपंथी संगठन बहरीन इसलामी प्रतिरोथ ने एक वीडियो जारी किया है और वीडियो जारी करके इसरेल के खिलाफ हमले का दावा किया है इस संगठन का एक और नाम है सराया अल अश्टर ये बहरीन का ऐसा पहला संगठन है जिसने ना सिर्फ इसरेल पर हमला किया है बलकि इसरेल पर हमले का दावा भी कबूल कर लिया है सराया अल अश्टर या इसलामी प्रतिरोथ वहरीन के शिया लड़ाकों का एक सन्थन है जिसमें बड़ी संख्या में शिया मुस्लिम मौजूद है योद्ध से पहले वहरीन की सरकार से इस्रेल की सरकार के अच्छे संबंद विक्सित हो रहे थे सौदी अरब और इस्रेल के बीच में अबरहम अकॉर्ट साइन हो रहा था